नमस्कार, एक बार आज हम बात करने वाले हैं आपके जिंदगी के रूल्स रेगुलेशन के बारे में। किसके बारे में? आपके जिंदगी के रूल्स रेगुलेशन पर। आपके लाइफ में कुछ रूल्स हैं, आपके लाइफ के कुछ रूल्स हैं। मतलब क्या हुआ कि कुछ रूल्स रेगुलेशन होते हैं जो आपको पर्टिकुलरली फॉलो करना पड़ता है। उसी बेस पे हमारा इंटरनेट होता है, उसी बेस पे क्या होता है, हमारा इंटरनेट होता है। उसके भी कुछ रूल्स होते हैं जो फॉलो करके आउटपुट इनपुट देता है, जो ट्रांसफर करता है, कोई भी मैनेजमेंट करता है, कोई भी वेबसाइट बनती है, तो सारे जगह पे ये रूल्स एंड रेगुलेशन अप्लाई होते हैं, जिसका नाम है Protocol. क्या है, क्या है, क्या है? उसका नाम है Protocol. तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं unique online guru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं दोस्तों। तो हम लोग बात करने वाले हैं प्रोटोकॉल्स के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले हैं? प्रोटोकॉल्स के बारे में बात करने। अगर हम प्रोटोकॉल्स को बोलें, ध्यान से हमारी बात सुनिए, अगर हम लोग प्रोटोकॉल्स के बारे में बोलो तो प्रोटोकॉल्स को कहते हैं सेट ऑफ रूल्स। क्या कहते हैं? सेट ऑफ रूल्स। मींस क्या हुआ कि ये जो है रूल्स जो है, इसका सेट ऑफ रूल्स होता है। इन डिजिटल कम्युनिकेशन भी कह सकते हैं, इन डिजिटल कम्युनिकेशन भी कह सकते हैं। हमारे डिजिटल कम्युनिकेशन का सेट ऑफ रूल्स होता है हमारा Protocol. फॉर एग्जांपल की बात करें, आप रोड पे निकल रहे हो, कहां निकल रहे हो, कहां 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 रोड पे निकल रहे हो, तो जब आप रोड पे निकलते हो, कहां, जब आप रोड पे निकलते हो तो आपको किसी चौराहे पे ट्रैफिक लगी होती है, तो कहीं रेड, रेड लाइट जलती है, तो कहीं पे ब्लू, सॉरी येलो जलती है, तो कहीं पे भी हमारा ग्रीन जलता है। इस तरीके से हमारी लाइटें लगी होती है, तो उसको हमें फॉलो करना पड़ता है कि रेड अगर आ गया है भैया तो रुक जाओ, आगे नहीं बढ़ना है। उस तरीके से अगर ग्रीन आ गया तो तुरंत भाग जाओ, रुकना भी नहीं है। तो इस तरीके से क्या होता है कि हमारे ट्रैफिक के भी कुछ रूल्स होते हैं। किस किसके रूल्स होते हैं? ट्रैफिक के भी कुछ रूल्स होते हैं। उसी तरीके से हमारा Protocol होता है, जो रूल्स होता है, जो रूल्स अप्लाई करता है। जैसे कि हमारे आप लोगों ने सुना होगा एफटीपी, क्या सुना होगा, क्या सुना होगा, एफटीपी, टीएफटीपी, एसएमटीपी, डीएनएस, ये सारे जो हमारे क्या हैं, हमारे प्रोटोकॉल्स। तो सारे प्रोटोकॉल्स इसके अंदर आते हैं। क्योंकि मैंने बताया था आपको यूआरएल का पहले ही हमारा क्लास अटेंड आप लोग कर चुके होंगे, जिन्होंने नहीं किया है वो प्लेलिस्ट में जाकर के अटेंड कर लेंगे यूआरएल का क्लास कि यूआरएल हमारा क्या होता है। यूआरएल में मैंने बताया था Protocol कहां यूज होता है, ये सारी चीजें हमने ऑलरेडी डिफाइन कर रखा है। अब हम बात करने वाले हैं किसकी, Protocol की। तो देखो मैंने आपको बता दिया कि set of rules in digital communication, digital communication करने के लिए हमें सेट ऑफ रूल्स जो होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, Protocol कहते हैं। हम और उसकी बात करें how to determine, जैसे कि मान लो क्या हुआ, ध्यान सुन ध्यान सुनो, जो प्रोटोकॉल होता है ये सेट ऑफ रूल्स है। क्या है? सेट ऑफ रूल्स है। डिटरमाइन करता है कि हाउ टू ट्रांसमिटेड, ध्यान सुनजो हमारी बात, how to transmitted over the network. मतलब ये क्या करता है, ये डिटरमाइन करता है, ये डिटरमाइन करता है कि how to to transmitted transmitted over the network. मतलब सीधी सी बात आप समझ लीजिए बस कि ये क्या करता है, डिटरमाइन करता है कि हमें इंटरनेट के ऊपर कैसे काम करना। अगर हमें फाइल ट्रांसफर करना है तो एफटीपी का उपयोग करेंगे, वही फाइल ट्रांसफर करना है विदाउट ऑथेंटिकेशन तो हम एफटीपी का, या सॉरी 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 मैंने बोला टीएफटीपी का यूज करेंगे। उसी तरीके से हमें मान लीजिए कोई मेल का यूज करना है तो एसएमटीपी का यूज करेंगे, अगर कोई टेक्स्ट करना है तो एचटीटीपी का प्रयोग करेंगे। तो ये सारे प्रोटोकॉल्स हैं, एक एक का वीडियो हमारा ऑलरेडी पड़ा हुआ है, आप उसको देख सकते हैं। अगर आप लोगों को कोई बात ना समझ में आए, कोई प्रॉब्लम हो, कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करेंगे, मैं आपका कमेंट देकर रिप्लाई जरूर करूंगा। और मित्रों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।